हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज जो हम लेकर आए हैं आपके बीच uric acid का बढ़ना यानी गठिया, जो ये छोटे छोटे ज्वाइंट होते हैं स्मॉलर ज्वाइंट में खास करके इसमें सूजन हो जाना, इसमें नोडुलर इन्फ्लामेशन हड्डी के जैसे लगेगा बढ़ गई है, कुछ हार्डनेस इसमें आ जाती है, हर ज्वाइंट में हार्डनेस नोडुलर हो जाती है ज्वाइंट में, इसी को हम लोग बोलते हैं गठिया हो गई है, arthritis, या फिर uric acid आपकी बढ़ गई है। तो uric acid घटाने की क्या ऐसी दवा है, क्यों ऐसी दिक्कतें आती है? खास करके ये ज़्यादातर देखने को मिलता है जब पैंतीस से चालीस के ऊपर की एज आते हैं तो धीरे धीरे इस तरह की केस देखने को ज़्यादा मिलती है। और ये देखा गया है फीमेल में ज़्यादा मिलती है मेल के कंपैरिजन में। तो हम बात करेंगे uric acid का बढ़ना होने का क्या वजह है, क्या ऐसी वजह रहती है जो बार बार uric acid बढ़ जाते हैं, या फिर आपके जोड़ों में जकड़न या फिर दर्द, उसमें सूजन हो जाना, छोटे छोटे जॉइंट में दर्द होना, रेडनेस हो जाना, लालपन होना, उंगली मोड़ नहीं पाते हैं, फिंगर जो है ऐसे मोमेंट नहीं हो पाती है, stiffness जकड़न आ जाती है बहुत तेज़। तो हम जानेंगे क्या ऐसी वजह है, क्या काउज है uric acid बढ़ने का। इसका uric acid बढ़ने का प्रमुख कारण है अभी के खान पान यानी डाइटरी फैक्टर प्रमुख कारण है। जैसे आप ज़्यादा मात्रा में यूरेट मतलब आप चाय ले रहे हैं, कॉफ़ी ले रहे हैं, स्पाइसी चीज़ ले रहे हैं, ऑयली चीज़ ले रहे हैं, मसाले वाले चीज़, घी वाली चीज़, एक्सेस प्रोटीनियस और फैट वाली चीज़ ले रहे हैं, उस वजह से आपको ये दिक्कतें आती है। दूसरा कंडीशन, यदि आपकी किडनी में कोई तरह गड़बड़ी हो गई यानी यूरेट क्रिस्टल यानी ज्वाइंट ज्वाइंट के बीच में जो होता है सॉलिड क्रिस्टल का पार्टिकल जम जाती है, जिस वजह से गांठें पड़ने लगती है और उसमें बहुत तेज दर्द होती है। दूसरा कंडीशन हो सकती है यदि स्मोकर हैं, यदि आप सिगरेट का सेवन भी कर रहे हैं वो आपको uric acid बढ़ाएगी। खास करके सिगरेट, गांजा और दारू पीने वाले को तो और ज़्यादा इस तरह की दिक्कत बढ़ती है, क्योंकि किडनी उनकी डैमेज होने लगती है और जो कि प्रॉपर उसे फिल्टर नहीं कर पाती, जो कि वेस्ट प्रोडक्ट आपको यूरिन के थ्रू, पेशाब के थ्रू बाहर निकलना चाहिए, वो नहीं निकलने की वजह से आपके जॉइंट में जाके धीरे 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 वो जम जाती है। तो हम बात करेंगे इससे बचने के लिए क्या ऐसी उपयोग लाएं, क्या ऐसी परहेज करें। तो इसके बचने के लिए हम परहेज में क्या लावें, आप चाय की मात्रा बिल्कुल ना करें, अल्कोहल की मात्रा ना लें, सिगरेट की मात्रा ना लें, फ्राइड चीज़, जंक फूड, फास्ट फूड, ये सारी चीज़ें से बच के रहें, प्रॉपर से फिजिकल एक्सरसाइज करें, ग्रीन वेजिटेबल का ज़्यादा सेवन करें, कभी भी ज़्यादा ऑयली चीज़ का सेवन ज़्यादा नहीं करना है। इस तरह से जूसी चीज़, साइट्रस चीज़ लेने से आप बिल्कुल मेंटेन कर सकते हैं। पेशेंट आएगा तो क्या ऐसी दिक्कत बताएगी arthritis की या फिर uric acid जिनकी बढ़ जाती है। तो पेशेंट आकर बताएगा मुझे मेरे जो जॉइंट हैं, जॉइंट में एकदम जकड़न हो जाती है, उसमें गांठ गांठ जैसे बन जाती है, नोड्यूलर हो जाती है, लालपन लगती है और मोमेंट ठीक से ऐसे मुड़ता नहीं है, बहुत इसमें दर्द होती है, सुन्नपन होती है। जिनका जकड़न ज़्यादा बढ़ जाती है, क्रोनिक होती है, उनको ये हाथ में पैर में सुन्नपन, वर्कलेस धीरे धीरे होने लगती है, मोमेंट रुक जाती है, कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाते हैं, कोई चीज़ होल्डिंग नहीं कर पाते हैं। ये सारी समस्या सामना करना पड़ता है जब आपको uric acid बढ़ जाएगी। तो तो चलिए जानते हैं इससे बचने के लिए क्या ऐसी बेस्ट दवा हम होम्योपैथ में देते हैं जो कि आप uric acid या फिर जोड़ जोड़ में जो सूजन और गांठ बन रही है उसको रोकेगी और बहुत जल्दी uric acid को डाउन करने में मदद करेगी। इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह का नए नए जानकारी आपको मिल सके। अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी बेस्ट दवा आपके होम्योपैथ ने बनाई है जो कि गठिया यानी uric acid जो बढ़ रही है उसको घटाएगी, जो गांठ बनते जा रही है जोड़ों जोड़ों में, आपकी उंगली हाथ पैर की उंगलियां पूरा टेढ़ा पड़ रहा है, अकड़न हो रही है, उसमें ज़्यादा जकड़न हो रही है, numbness आ रही है ना, टिंगलिंग सेंसेशन हो रही है, पेन यहाँ से धीरे धीरे रेफर करके ऊपर तक जा रही है, ये सारी समस्या को बिल्कुल ठीक करेगी। इसके लिए हम लोग क्या चलाते हैं, इसके लिए हम लोग चलाते हैं प्रमुख दवाई है जिसका नाम है सेवाइना। सेवाइना का मदर टिंचर कैसे लेना है, बीस बीस बूंद करके तीन बार आधा कप पानी में, गुनगुना पानी के साथ ज़्यादा फायदा करेगा, गुनगुना पानी में तीन बार लीजिएगा। सियाने आदमी और बच्चे हैं पाँच साल आठ साल से नीचे के तो उनको आठ बूंद करके तीन बार आधा कप गुनगुना पानी के साथ किसी भी तरह की गठिया, uric acid, जकड़न, जोड़ों का टेढ़ा होना, ये सारी समस्या को दूर कर देगी। चलिए इसी तरह का वीडियो अच्छा लगा मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।